जय Siya Ram guys, welcome back to my YouTube channel with a new video. तो आज सुबह मैं उठ गई थी पाँच बजे के अराउंड। उठते ही सबसे पहले एक गिलास पिया गर्म पानी, फिर उसके बाद खाए रात को भिगोए ड्राई फ्रूट्स और 5:25 तक मैं बैठ गई थी पढ़ने के लिए। सबसे पहले रीजनिंग मेंस का किया था art of reasoning YouTube channel से। प्रीवियस ईयर पेपर था ये, शायद 2022 वाला था, तो मैंने उसमें से ना 10 क्वेश्चन सॉल्व किए थे। मोस्टली सारे क्वेश्चन हो गए थे। जो ये थर्ड क्वेश्चन है कोडेड इनइक्वालिटी वाला, ये मैंने बॉक्स से किया था, बट सर कह रहे थे कि जब बड़ी बड़ी स्टेटमेंट वाले आएंगे उनमें नहीं बनेगा। तो इससे नेक्स्ट वाला क्वेश्चन, फोर्थ वाला क्वेश्चन मैंने सिंपल तरीके से भी किया जैसे ये थर्ड वाला सर ने कराया था। फिर उसके बाद एक कोडेड वाला डायरेक्शन बेस्ड था, उसमें मैंने ईस्ट वेस्ट में गलती करी थी, तो फिर मैंने उसको दोबारा से ट्राई किया सही वाला जो था। फिर उसके बाद तीन चार क्वेश्चन थे ब्लड रिलेशन वाले, वो बनाए। फिर उसके बाद एक कोडिंग डिकोडिंग वाला था और एक और था स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन। दस क्वेश्चन किए मैंने रीजनिंग मेंस के सुबह वन एंड हाफ आवर तक किए थे। फिर मैंने हर्षल सर से क्वांट का किया, पार्टनरशिप का मेरा सेकंड लेक्चर थोड़ा सा रहता था वो कंप्लीट किया, बस छः ही क्वेश्चन थे उसमें, वो कर लिए। उसके बाद फिर सर ने आगे मेंस की क्लासेस के बारे में बताया था उस क्लास में। फिर उसके बाद पाँच मिनट किया प्राणायाम, थोड़ी बहुत स्ट्रेचिंग करी और ट्वेल्व राउंड्स ऑफ सूर्य नमस्कार के लगाए। फिर उसके बाद मैं नहा के रेडी के बाहर चली गई थी। आज बाहर जाना था किसी काम से, तो तीन चार जने जा रहे थे हम, तो तीन चार जनों में टाइम लग ही जाता है, किसी को अपना काम था, किसी को अपना काम था। तो आज पूरा दिन बाहर ही निकल गया और आज बाहर निकल के पता लगा कि बाहर असलियत में कितनी गर्मी हो रही है। फिर उसके बाद मैं शाम को साढ़े पाँच तक घर आई थी। फिर घर आके थोड़ी देर तक तो रिलैक्स किया था। फिर सवा छः के आसपास मैंने पढ़ना शुरू किया था। करंट अफेयर्स किए थे मैंने, एक जून के करंट अफेयर्स स्टार्ट किए हैं आज, एक जून की पीडीएफ कंप्लीट करी। फिर उसके बाद मैंने दो मई के करंट अफेयर की पीडीएफ का टेस्ट दिया था, जो मेरी मई मंथ की बस एक दिन की रह रही थी, दो मई वाली, उसका टेस्ट दे दिया। उसमें सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट नहीं किए थे, दो मेरे रह गए थे टाइम की वजह से, थोड़ी स्टेटमेंट बड़ी बड़ी थी तो दो मेरे छुट गए थे और दो मेरे उसमें से गलत हुए हैं, तो मेरा स्कोर था उसमें साढ़े फिफ्टीन आउट ऑफ ट्वेंटी। उसके बाद बस एक मॉक अटैम्प्ट किया था, स्कोर था उसमें fifty one, fifty six question attempt किए थे, दो रीजनिंग में गलत किए और दो क्वांट में गलत किए। और फिर जब मैंने ये कंप्लीट करने के बाद मॉक की एनालिसिस करी थी, क्वांट के जितने क्वेश्चन छूट गए थे वो सॉल्व किए, तो बहुत ईजी चीज़ें मेरी छूट गई थी। मतलब कि पांच क्वेश्चन इनइक्वालिटी के बिल्कुल ईजी वाले थे इसमें और पांच क्वेश्चन मिसिंग सीरीज़ वाले थे, ईजी थे। आज बस इतना ही किया। ये थी मेरी टू do list जो भी मैंने आज किया और जो आज के मेरे टोटल स्टडी आवर्स थे वो थे फाइव आवर्स।